नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुकेश और Zircon Blogs में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग इस ब्लॉग में चर्चा करेंगे कि आप अपने प्रोडक्ट की पोजिशनिंग कैसे कर सकते हैं ताकि आपका प्रोडक्ट जो है ब्रांड बन सके, और पोजिशनिंग करते हुए किन बातों को हमें ध्यान रखना चाहिए। इसके लिए हम एक, हमने एक बुक अली पोजिशनिंग रीज और ट्राउट द्वारा लिखित इस पुस्तक के अंदर हम देख रहे हैं और आज हमने सात पॉइंट यहाँ से पिक किए हैं। इस बुक की सम, समरी करते हुए हमने इसके सात पॉइंट पिक किए हैं जिसमें हम प्रोडक्ट की पोजिशनिंग आप किस प्रकार से कर सकते हैं इस बात पर विशेष चर्चा की गई है। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं।
Al Ries और Jack Trout द्वारा लिखित Positioning the battle for your mind में लेखक उपभोक्ता के दिमाग में पोजिशनिंग की महत्वपूर्ण अवधारणा और इसके महत्व पर प्रकाश डालते हैं। इस पुस्तक में इस बात की पड़ताल करती है कि कैसे प्रभावी स्थिति Marketing Strategy में एक शक्तिशाली उपकरण के रूप में काम कर सकती है, जिससे किसी ब्रांड को समझने और याद रखने के तरीके को आकार मिलता है। रीज और ट्राउट उपभोक्ता के दिमाग में स्थिति के महत्व पर चर्चा करते हैं और यह Marketing Strategy में एक शक्तिशाली उपकरण हो सकता है। इस पर सात पॉइंट पर आज हम लोग चर्चा करते हैं, जिसमें लेखक बताता है कि किस प्रकार से आप अपने प्रोडक्ट की पोजिशनिंग मार्केट में कर सकते हैं और ब्रांडिंग कर सकते हैं। नंबर एक, मेंटल प्रिपरेशन, मानसिक धारणा। रीज और ट्राउट इस बात पर जोर देते हैं कि पोजिशनिंग उस मानसिक धारणा के बारे में है जो एक ब्रांड अपने उपभोक्ता के दिमाग में रखता है। यह सिर्फ किसी प्रोडक्ट या सर्विस की विशेषताओं के बारे में नहीं है, बल्कि ग्राहक के विचारों में उसके स्थान के बारे में है, यानी कि उसकी पोजिशनिंग के बारे में है कि उसकी पोजीशन कस्टमर के दिमाग में कहाँ हुई हुई है। नंबर दो, डिफ्रेंशिएशन, भेदभाव। पुस्तक स्थिति निवारण में विभेदीकरण के महत्व पर जोर देती है। ब्रांडों को बाजार में एक अद्वितीय और सम्मोहक स्थिति की पहचान करने की आवश्यकता है जो उन्हें प्रतिस्पर्धियों से अलग करती है, यानी कि आपके कंपटीटरों से अलग करती है, उपभोक्ता के दिमाग में एक अलग छवि बनाती है। यानी डिफ्रेंशिएशन होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपना ब्रांड बनाना चाहते हैं, उसकी एक अलग पोजिशनिंग आप मार्केट में करें, यानी कि कुछ डिफरेंस होना ज़रूरी है जो पहले पर्टिकुलर ब्रांड चल रहा है उसमें और आपके प्रोडक्ट में, आपकी सर्विस में कुछ डिफरेंट होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। नंबर तीन, सिंप्लिसिटी एंड फोकस, सादगी और फोकस।
प्रभावी स्थिति अक्सर सरल और केंद्रित होती है। जो ज़्यादा असर करती है वो ज़्यादा केंद्रित होती है, यानी कि बिल्कुल लेजर शार्प की तरीके से होती है और सरल होती है। रीज और ट्राउट का तर्क है, एक स्पष्ट और सीधा संदेश उपभोक्ता के बीच में प्रतिध्वनित होने और दिमाग में बने रहने की अधिक संभावना होती है। जब आपका संदेश सरल और सीधा होता है तो वो आपके कस्टमर के दिमाग में अधिक समय तक बना रहता है। नंबर चार, क्रिएटिंग मेंटल कैटेगरीज, मानसिक श्रेणियां बनाना। लेखक उत्पाद या सेवाओं के लिए मानसिक श्रेणियां बनाने के विचार पर चर्चा करते हैं। किसी ब्रांड को उपभोक्ता के दिमाग में एक विशिष्ट श्रेणी के साथ जोड़कर कंपनियां बाजार में एक स्पष्ट स्थान स्थापित कर सकती हैं। नंबर पाँच, कंसिस्टेंसी अक्रॉस मार्केटिंग चैनल्स। पुस्तक विभिन्न मार्केटिंग चैनलों में निरंतरता बनाए रखने के महत्व पर प्रकाश डालती है। देखिए, अगर आपको अपना ब्रांड, अपने प्रोडक्ट को, अपनी सर्विस को ब्रांड बनाना है तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपकी जो मार्केटिंग है वो निरंतर कंसिस्टेंट हो, यानी कंसिस्टेंसी के साथ चलती रहे। क्योंकि कहा भी जाता है कि success depend on regularity rather than your talent, rather than your quality. कि आपका जो प्रोडक्ट है वो ब्रांड तब बन सकता है जब वो निरंतर मार्केट में हो। एक सामंजस्य संदेश वांछित स्थिति को दृढ़ करता है और मजबूत और एकीकृत ब्रांड छवि बनाने में मदद करता है। यानी कि अगर एक निरंतर आपका मार्केटिंग चल रहा है तो वो आपके ब्रांड को, आपके प्रोडक्ट को ब्रांड बनाता है। Preparation more than reality. Number छः, प्रिपरेशन मोर देन reality, वास्तविकता से अधिक धारणा। रीज और ट्राउट का तर्क है, उपभोक्ता के मन में किसी ब्रांड के बारे में धारणा वास्तविकता से अधिक मायने रखती है। सफल स्थिति इस बात से मेल खाती है कि ग्राहक किसी ब्रांड को कैसे देखते हैं, जिससे उसके खरीदारी निर्णय प्रभावित होते हैं कि वो उसे खरीदेगा या नहीं खरीदेगा। इस बात का निर्णय लेना इस बात से प्रभावित होता है कि उसकी धारणा उस प्रोडक्ट के बारे में उसके दिमाग में कैसी अंकित हुई है। नंबर सात, लॉन्ग टर्म brand building, दीर्घकालीन brand building. पोजिशनिंग को ब्रांड निर्माण के लिए दीर्घकालीन रणनीति के रूप में देखा जाता है। एक विशिष्ट स्थिति को लगातार मजबूत करके कंपनियां अपने लक्षित दर्शकों के दिमाग में एक मजबूत स्थिति उपस्थिति बना सकती है।
दोस्तों, आज हमने चर्चा की इन सात पॉइंट पर कि कैसे आप जो है अपना प्रोडक्ट का पोजिशनिंग कर सकते हैं।
तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये आपको वीडियो कैसे लगा, ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी और आप इन पॉइंट में से किस पॉइंट पर वर्क करके अपने प्रोडक्ट की पोजिशनिंग करने जा रहे हैं या उसकी पोजिशनिंग ठीक करने जा रहे हैं, ये हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा और लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपका लाइक जो है हमारा हौसला बढ़ाता है अगला वीडियो बनाने के लिए। अगर आपको चैनल पे इन्फॉर्मेशन ठीक लग रही हो, अच्छी लग रही हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि जैसे आप सब्सक्राइब कर देते हैं और नोटिफिकेशन बेल को हिट कर देते हैं तो जैसे ही हम यहाँ से कोई वीडियो अपलोड करते हैं तो आपके पास में जो है नोटिफिकेशन आ जाता है। तो दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा चैनल को। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में फिर से हाजिर होते हैं एक नई अपडेट के साथ में, एक नए ब्लॉग के साथ में। तब तक के लिए इजाज़त, नमस्कार।